यह देखो यहां क्या लिखा हुआ है एंगल पीपल पेर के निखट पिसाब करना मना है लेकिन हमको पूरा उमीद है कि लोग यहीं पिसाब करता होगा मस्कार जी कैसे हैं आप लोग स्वागत करते हैं हम आपका इस नए व्लोग में इसने व्लोग की सुरुआत करने से पहले काना चाहेंगे अगर आपने अभी तक हमें इस्ताग्राम पर फॉलो नहीं किया है यह यह हमारे इस्ताग्राम की आईडी आप यहां पर फॉलो कर लेजिए वहां हम डेली लाइब आते हैं और आप सबसे देरो बात करते हैं तो जी सुरुआत करते हैं इस ने व्लोग की और यह जिया हो रही है तयार तो जिया इसलिए तयार हो रही है कि आज हम लोग जो है जिया के घर जा रहे हैं और हम अपनी सस्राल गा रहे हैं वहाँ पर दुर्गा पुजा जो है बहुत ये अच्छे तरीके से सलेबरेट किया जाता है बरे लेभल पर तो दुर्गा पुजा जा है हम लोग यहाँ पर देखें और वहाँ पर मूर्ती विशर्जन का प्रोग्राम है जो आज मूर्ती विशर्जनों का दसमी के दिन वो लोग इंजार कर रहे हैं अपने साली साहब का वो लोग जल्दी से आएंगे और हम लोग भी निकलेंगे वहाँ पर तो जी हमारी साली साहब आ गया है और आप चलने की तयारी करते हैं बुज से निकल लिया हैं अपने घर की तरप और पतिश्य चले अपने साश्वराल और साश्वराल जाने से पहले बीच रास्ते में बिच रास्ते में के आगे का रौटा त्यगरेंगे और बीच रास्ते में ये मेरी ज़रeman he रखी थी और उने रोक लिया इनको और पतीदेब तो खाने में आगे हैं ही रुक गए खाने के लिए अपर अभी गेल दलवारे हैं गरी में लिपने लिए छोड़ते हैं तो हम लोग अभी अपने शाली साहब के हाँ जा रहे हैं और यहां पर जो है सुन रहे हैं दही बारा अब लिए बहुत पह्या है देवारा चाठ है लेकिन खाग कर निकले हम लोग के निकले आचे टेस्ट करने जीगाता है हमारा हो गया पेट फुजा और दाही बारासथ उसमों बहुत अच्छा थी बचा थी अब लोग। अर जी अब चलते हैं लोग और उस्की क्या दरोग वह लेट हो चुका है, कितना बज़े निकलना था? 9 बज़े ना है, अब ग्यारा बज़े चुका है, यहीं बढ़ी फिर जी बुआ साज किया है, पेट पूजा करके, हम निकल लिए अपने राष्टे के तरफ और जी इस बार हम लोग निकले ओटो से, क्योंकि इस बार हम चाहते थे एक अलग experience लेना हम टू विलर से भी यात्रा किये हैं, फोर विलर से भी किये हैं, लेकिन थ्री विलर से इतने लंबे रूट का यात्रा कभी ने किये थे तो सुची कि चलिए इस बार कुछ अलग ट्राय किया थे थे बहुत ही मजा आया था कि कि चारो तरफ से हवा आ रहा था, फोर विलर में क्या होता है कि आप बंद रहता है अंदर में एस ही चल रहा है उतना मजा नहीं आता है इससे पूरा खुला हुआ था हर एक नजारा का बिलकुल लौस के बाद तू ही लड़ भी क्या होता है कि मतलब धूप लगता है तो इसमें धूप से भी बच गए और हवा भी आ रहा है मतलब अलग तरह कि एक्स्ट्रीम लेवल का तो मेरा एक्स्परिमेंट सुक्सेस्पूल रहा है ना हाँ और हमारा ड्राइवर जो भी बाद शुन बढ़ सागा देशाओ तो डूमर का जो चाय है बहुत ही फेमस है तो हमारी ड्राइवर सहाब को चाय पीना था तो वो चलेगे चाय पीने तक हम लोग ड्राइवर सहाब का इंजार कर रही थे और इधर हमने कुछ ये सीन सब ले लिया तो आप लोग देखी पीपल पेर के निखट पिसाब करना मना है लेकिन हमको पूरा उमीद है कि लोग यहीं पिसाब करता होगा कि हम लोग फीपल के पेर के नीचे अपना चाव में घरे हैं महाँ पर ड्राइवर सहाब को चाय पीना था तो अपना चाय पी रहे हैं इंजार करते करते हमारी जिया जो है उसको भी कंट्रोल नहीं हुआ चाय की तो हैं सोकिन ये भी चली गई चाय तो इतना जबरदस्ता अभी जो आप सीन देख रहे हैं, यह सीन है कुरसेला पूल का, जी हम यह वहां से निकलते निकलते थोड़ी देर हो गई, और उसकी कारण थी है हमारी जिया महरानी, कुछ भी, जिया महरानी जब भी चाय पीती है, चाय को इतना ठंडा करती थी है कि चाय सरबत बन जाता है, तो इतना भी ठंडा कर ले कि उसको सरबत बना दे, ने इंटेंटेंटेंटेंग लगा हुआ था, तो आगे जानी को दिया नहीं जा रहा था, फिर हम लोगों को बगल वाले गाउं से हमें जाना पर है वहां पर, और जब गाउं से जा रहे थे, बीच में जो कुछ हमने दे हमने काफी अच्छा लगा, सुचा आपको भी दिखा देते हैं, ऐसी हरियाली तो जी आजकल बस गाउं में ही देखने को मिलती है, काफी कम ही सहर बचे हैं, जहां इस तरह का हरा भरा सब कुछ देखने को मिलता है, सहर में तो जी भीर, भार, सोड, सरावा यही सब, पर गा अलक्सा ही सुकून मिलता है, एक अलक्सी ही सांती का नुखव होता है। जी हम इसी गाउं में अपने बच्पन का कुछ पल बिताए हुए हैं, मेरी मम्मी बताती है कि जब हम पैदा लिये थे, तो बहुत जादा हम, मेरा कलर जो था काफी जादा डार्क था, और फिर उसके बाद जब यहां पर आए गाउं में, साहिद गंगा मया की पानी का जादा जी हमारी साथ कई बर कांट होता रहता है, इस बर भी हमारी साथ कोर्ण रहता है, इस बर भी बिता दो बहुता है। बल्कुन जैसा की जी हमारी साथ कई बार कंड होता रहता है इस बार भी हमारी साथ कुछ कंड हो गिया जैसे ही आटो पहुंचा घर तो हम अपना बैग निकालने के लिए आटो में जा रहे थे ड्राइवर्स हम ने गारी आगे बरा दिया तो जैसे हैं गारी आगे बढ़ाया ओटो का जो चक्का है मेरी उपर चर गया लेकिन ओटो का वजन थोड़ा हलका था इसलिए भगवान की किरपा से कुछ हुआ नहीं होगा भी कभी नहीं इतना पुजा पाट करते हैं कभी किसी का पुड़ा नहीं किया तो हमारे साथ क्यों बुड़ा हो जी पुछा पांगे पुछा रहेंगे हमारी आजनाँ आदे एृजब में तो हमारी शाय वे तो बते हैं बेड़ के रहें हुआे। लोगा है तो ब değiş्ट है क्रायो क्यों मॽआे हूँ कि बश्रा कारे में हमार प्र्श्वा है मं क्रायू Сजर मूर से बढ कि बाख आते साथ खाने में लग गया आटे ही तुना संदाइब कोगत हुआ है वे तेना मेरा चाहिए बाख ने रहे गया अधीड आधे अधे को अधे कि उखाने लिए अधे ने आधे लिग निया आधे लिग अधे शांड़ आधे लिगा है बहुत बढ़ी लिवलका और आपको अगले पार्ट में दिखाएंगे तो हमारी चैनल से बनी रहेगा और अगर आपने हमारे हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब इस वीडियो को लाइक कर दें बिल्कुल नहीं भूले। हुआ प्रोफजा जो प्रोफ्षोड़ी दो चुटा जी